हाय एवरीवन, आज की video lecture में हम आगे प्रोसीड करते हैं। लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था? We studied last time Z N, है ना, यानी क्या कि additive group of integer modulo n. तो वहाँ पे जो हम बाइनरी ऑपरेशन ले रहे थे वो आपका एडिशन modulo ले रहे थे विथ एन, ठीक है। और आज हम बात करेंगे अबाउट U N, यानी कि हमारा क्या होगा ये, या फिर इसको ऐसे भी डिनोट करते हैं, this is multiplication, multiplicative group of integer modulo n. लेकिन दोनों में बहुत डिफरेंस है, दोनों का सेट भी बहुत अलग है, ठीक है। और मैंने क्वेश्चन भी पूछा था, उसका भी हम आंसर देखते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करा देती हूँ कि multiplication modulo n क्या चीज़ होती है। तो ए और बी अगर मैं कोई दो नंबर लेती हूँ तो उनके बीच में multiplication modulo n का क्या मतलब होता है। सो इट मीन्स कि आप इस ए और बी को मल्टीप्लाई करोगे, एन से डिवाइड करोगे और जो लीस्ट नॉन निगेटिव रिमाइंडर होगा वो उसका आंसर आएगा। उस केस में हम ऐड करते थे, इस केस में हमने मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। So r is greater than equal to zero and strictly less than n, जिससे हम डिवाइड कर रहे हैं, जो हमारा modulo है। So this is least non negative remainder when A B is divided by n. For example जैसे कि five into four is equal to four, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ है कि पांचों को बीस होता है। अच्छा ये हम चलो दूसरा लेते हैं, इसमें सिक्स लेती हूँ मैं, छः चौको चौबीस होता है, ठीक है। और जब ट्वेंटी फोर को आप फाइव से डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच चौको बीस, रिमाइंडर कितना बचेगा फोर। तो इस केस में ये फोर आपका क्या है, रिमाइंडर है, when you multiply six and four and divide by five. तो ये मतलब होता है multiplication modulo का। और ये दो प्रॉपर्टीज जो हमने एडिशन के रिस्पेक्ट में भी पढ़ी थी और मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में भी वैसे ही होता है कि अगर ए जो है बी के साथ कॉन्ग्रुएंट है विथ modulo n, तो इसका मतलब ये होता है कि a into c is equal to b into c, obviously into with respect to modulo n, ठीक है। ये जो कॉन्ग्रुएंसी है, मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप एडवांस group theory पढ़ रहे हो तो आपको जो है अपने नंबर थियरी के कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो नंबर थियरी मैंने ऑलरेडी पढ़ाई है, आप जाके एक बार अ, अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर दीजिए, ठीक है। सो अगर ए और बी कॉन्ग्रुएंट है तो इसका मतलब है कि ये चीज़ होल्ड होगी, ठीक है। इसका मतलब ये है कि आपने अलग-अलग बार इसका रिमाइंडर निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ए का सी के साथ जो रिमाइंडर होगा वही बी और सी के साथ रिमाइंडर होगा अगर ए और बी कॉन्ग्रुएंट है तो। दूसरी बात कि A into B is congruent with A B mod n, ठीक है। तो ये चीज हमने एडिशन के केस में भी देखी थी कि A plus n B is congruent with A plus B mod n. जाहिर सी बात है कि आपका रिमाइंडर है और आपका वो नंबर है, उस नंबर में से रिमाइंडर हटा दोगे तो वो जो नंबर एन है वो उसको डिवाइड करेगा। फॉर example जैसे कि ये हुआ पाँचों को बीस और बीस, और अगर थ्री, थ्री से अगर मैं इसको डिवाइड करूँ तो अट्ठारह, दो रिमाइंडर बचेगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। अगर मैं फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी करती हूँ तो आप देख पा रहे हो कि ये जो टू है और ये ट्वेंटी है, ये आपस में कॉन्ग्रुएंट है with modulo three, because two minus twenty, two minus twenty is minus eighteen, और इस माइनस एटीन को थ्री डिवाइड करता है और इसी को कॉन्ग्रुएंसी के रूप में ऐसे लिखते हैं। अब जो लास्ट टाइम मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था उस पर मैं आती हूँ, ठीक है। क्वेश्चन मेरा ये था कि हमने जो जेड एन कंसिडर किया था, जेड एन का जो सेट था वो क्या था, एक्चुअली मैंने फोर लिया था, ठीक है। तो उसके अंदर एलिमेंट कौन थे, जीरो वन टू थ्री, ये एक्चुअली इसके रिमाइंडर है, ठीक है। और ये जो है जेड फोर है, ये एडिशन modulo फोर के तहत group बनाता है। अब मेरा सवाल ये था कि अगर मैं इसकी जगह मल्टीप्लिकेशन लेती हूँ तो क्या ये group बनाएगा? ये group नहीं बनाएगा। क्यों नहीं बनाएगा? क्योंकि अगर मैं मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में इस सेट को देखूं तो यहाँ पे जीरो का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नहीं मिलेगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जीरो इंटू modulo फोर, और यहाँ पे कोई ऐसा नंबर आप निकाल सकते हो क्या इस सेट में से कि आप जीरो इंटू वो नंबर करो तो आपका आंसर वन मिले, क्योंकि वन इसकी क्या है, मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी है, ठीक है। तो ऐसा आपको कोई भी नंबर नहीं मिलेगा जिसको जीरो के साथ मल्टीप्लाई करने पर with respect to modulo four आपका आंसर वन मिले। तो ये जो सेट है ये मल्टीप्लिकेशन फोर के साथ group नहीं बनाता है बिकॉज इसके पास जो जीरो है उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नहीं है, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, क्यों ना इस जीरो को ही हटा देते हैं और हमारे पास सेट बचेगा one two three. Same question है कि क्या अब ये मल्टीप्लिकेशन फोर के रिस्पेक्ट में group बनाता है कि नहीं बनाता है, ठीक है। ये अब भी मल्टीप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में group नहीं बनाता है। क्यों नहीं बनाता? देखो, अगर मैं इसका कंपोजिशन टेबल बनाऊं, ठीक है, इसका कंपोजिशन टेबल मैंने ऑलरेडी पुराने लेक्चर्स में भी बताया। तो multiplication modulo फोर के रिस्पेक्ट में मैं इसका कंपोजिशन टेबल या फिर केले टेबल बनाती हूँ। So it is one two three one two three. आपने बस मल्टीप्लाई करना और रिमाइंडर निकालना है। So one into one is one two three, साढ़े चार से छोटे ही हैं, दो एकम दो, टू टू ज़ा फोर। अब चार को चार से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आएगा जीरो। दो तिया छः, छः में से चार गए दो, रिमाइंडर बचा दो। तीन कम तीन, तीन दुनिया छः, छः में से चार गए तो दो, और तीन तिया नौ, और चार दुनिया आठ, तो नौ में से आठ गया, रिमाइंडर वन, ठीक है। अब इस टेबल को देखो आप, इसमें जो ये जीरो एलिमेंट है वो यहाँ पे नहीं है, जो ज़ीरो एलिमेंट है वो आउट ऑफ सिलेबस हो गया है, मतलब ये, ये जो है इस सेट का मेंबर नहीं है। ये बात भी आप कह सकते हो, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि यहाँ पे टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ही एग्जिस्ट नहीं कर रहा है। देखो अगर रो में वन है तो इसका मतलब है उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है। जैसे वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स जो उसकी आइडेंटिटी होती है उसके ऊपर देखना होता है, ठीक है। तो वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स इज वन, थ्री का इज थ्री, लेकिन टू का है ही नहीं इसमें, क्योंकि इसमें वन ही नहीं है। तो ये जो सेट है ये भी group नहीं बनाता है विथ रिस्पेक्ट टू मल्टीप्लिकेशन। तो अब ऐसे केस में हम इस U(n) को कैसे बनाएं, कैसे कंस्ट्रक्ट करें? तो हम यहाँ पे सेट बनाते हैं, set of units. Units, unit का क्या मतलब होता है? यूनिट का मतलब होता है जिसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करे। जैसे कि वन टू थ्री में वन का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है obviously with respect to multiplication modulo four, three का भी कर रहा है लेकिन टू का नहीं कर रहा है। टू के लिए आप ऐसा कोई मेंबर ही नहीं ढूंढ सकते कि आप उसको उसके साथ मल्टीप्लाई करो with respect to four modulo और आपको आंसर वन मिले, ठीक है। तो टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करता, मतलब ये यूनिट नहीं है। There is difference between unity and unit, ठीक है, दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है, यूनिटी और यूनिट में, ठीक है। यूनिटी का मतलब होता है आपका जो वन है, और यूनिट का मतलब होता है जिसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करे, ठीक है। तो इस सेट में अगर मैं आपसे पूछूं कि यूनिट्स कौन कौन से हैं, ऑब्वियसली आपने ऑपरेशन को दिमाग में रखते हुए कहना है, so it is one and three, तो ये इसके यूनिट है। तो अब हम इस U(n का क्या करेंगे, इसके अंदर कैसे एलिमेंट आएंगे, ठीक है। अब आपको ये चीज तो समझ में आई गई होगी कि इस यू का मतलब क्यों इसका नाम यू से रखा गया है, बिकॉज इट रिप्रेजेंट्स यूनिट, ठीक है। अगर मान लीजिए कि जैसे कि मैंने n is equal to four लिया था, ठीक है, तो उस केस में हमारा जो सेट था जीरो, चलो जीरो नहीं वन से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, वन टू थ्री और फोर से छोटे ही लूंगी मैं। इनमें से यूनिट्स कौन कौन से थे, एक था वन और एक था थ्री, ठीक है। अगर आप n is equal to मान लीजिए फाइव लेते हो तो आप देखोगे कि वन टू थ्री फोर ये सारे यूनिट्स हैं, इन सब का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है। लेकिन अगर जनरली आपको कोई n दिया जाए तो आप कैसे ढूंढोगे कि इनका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है? तो उसके लिए आपने क्या करना है, दिमाग लगाना है जीसीडी का, ठीक है। तो कोई नंबर मान लीजिए m है, M को यूनिट कब कहेंगे, मतलब इस केस में आपको दिखाने के लिए कह रही हूँ कि m is unit, जो भी हमारा सेट है is unit if and only if GCD of m and n is equal to one. ठीक है, तो वो मेंबर जिनका जीसीडी एन के साथ वन है, यानी क्या कि वो को प्राइम है, को प्राइम है, वो आपके यूनिट होते हैं। ठीक है, तो यूएन का क्या मतलब होगा कि यूएन के अंदर वो एलिमेंट्स जाएंगे, x belongs to, चलो मैं नेचुरल नंबर लेती हूँ, set of natural number such that कि ये जो x है ये greater than equal to one होगा, स्ट्रिक्टली लेस देन n होगा, यानी कि वन और n के बीच के मेंबर होंगे और x और n का जीसीडी वन होगा। ठीक है, तो ये सेट है हमारा यूएन। तो यूएन का क्या मतलब है कि सारे वो नंबर्स जो n से छोटे हैं और उसके साथ को प्राइम है। ठीक है, अगर आपने नंबर थियरी पढ़ी होगी तो आप बता सकते हो कि इसके अंदर कितने एलिमेंट होंगे, यानी कि मैं कह रही हूँ कि ऑर्डर ऑफ यूएन की बात कर रही हूँ मैं। ठीक है, जैसे कि इसका ऑर्डर कितना था, आ, इसको नाम देते हैं यू फोर, इसका ऑर्डर कितना था, इसका ऑर्डर था टू। ठीक है, क्योंकि दो एलिमेंट थे इसके अंदर, वन और थ्री। और जो फाइव है उसका ऑर्डर कितना होता है, यू ऑफ फाइव इज कितने हैं इसके अंदर, चार है, यानी कि इट इज फोर। और अगर आपने नंबर थियरी पढ़ी है उसके अंदर एक फंक्शन आता है जिसे कहते हैं Euler's Function, Euler's Function जिसका डिनोशन है फाई, फाई ऑफ एन। तो ये फाई ऑफ एन क्या देता है, नंबर ऑफ दोज एलिमेंट्स जो एन से छोटे हैं और उसके साथ को प्राइम है। ठीक है, तो यही चीज यहाँ पे भी है, उनका नंबर देता है। तो ऑर्डर ऑफ यूएन किसके बराबर होगा, फाई ऑफ एन के बराबर होगा। अगर ये एन जो है आपका प्राइम है, जैसे कि इस केस में फाइव के केस में, तो अगर प्राइम है तो उससे सारे जो नंबर छोटे होंगे अप टू वन, वो सारे उसके साथ को प्राइम होंगे। तो उस केस में ऑर्डर ऑफ, अगर मैं यूपी की बात करती हूँ तो it is phi of p और phi of p is equal to p minus one. ठीक है, तो अब हम ये इसका एक प्रूफ देखेंगे कि यूएन किस तरह से group बनाता है। ठीक है, यानी कि सारे वो चार प्रॉपर्टीज देखेंगे। चलिए आइए इसका प्रूफ देखते हैं कि यूएन किस तरह से group बनाता है। ठीक है, अब आपको मालूम पड़ गया है कि यूएन क्या चीज़ है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे अबाउट क्लोजर, कि ये क्लोजर प्रॉपर्टी कैसे सेटिस्फाई करता है। तो मान लीजिए ए और बी मैं यूएन से लेती हूँ। ए और बी का यूएन से होने का मतलब है कि वो एन से छोटे होंगे और एन के साथ को प्राइम होंगे। ठीक है, और ए इंटू बी मान लीजिए सी है, ठीक है, तो हमने ये शो करना है कि ये जो सी है, यानी कि इन दोनों पे लगाया गया ऑपरेशन के बाद जो हमारे पास सी निकला है, ये भी इसी का मेंबर है। इसका मेंबर होने के लिए हमें दो चीजें दिखानी पड़ेंगी कि वो एक और एन के बीच का है और एन के साथ को प्राइम है। ये दो चीजें हमने दिखानी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ये दिखाऊंगी कि सी जो है वो जीरो नहीं होगा। ऑब्वियसली ये चीज तो क्लियर है कि जो सी है वो एन से छोटा होगा। क्यों क्लियर है? क्योंकि आप ए बी को मल्टीप्लाई कर रहे हो, उसको एन से डिवाइड कर रहे हो, तो जो सी है वो आपका रिमाइंडर है, ये रिमाइंडर है, है ना। तो जो रिमाइंडर है वो जो डिवाइजर है उससे तो कभी बड़ा नहीं होगा, ठीक है। तो ये एन से तो छोटा है, ये चीज क्लियर है, बट हमने ये दिखाना है कि रिमाइंडर कभी भी जीरो नहीं आएगा, ठीक है। तो this implies c is not equal to zero, क्योंकि अगर हम इसको जीरो मान के चलते हैं तो क्या हो जाता है, if c is equal to, इसका मतलब ये है कि अगर सी जीरो हो गया तो ए बी को मल्टीप्लाई करने के बाद जब हम उसको एन से डिवाइड करेंगे तो हमारा रिमाइंडर जीरो आएगा। कहने का ये मतलब हुआ कि जो ए बी है वो एन से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है, यानी कि एन जो है वो ए बी को डिवाइड करेगा, जो कि हमारी क्या है, कॉन्ट्राडिक्शन है। क्यों कॉन्ट्राडिक्शन है? देखिए हमारे पास जो ए और बी है वो यू एन से है, है ना। तो यू एन से है मतलब क्या कि एन और ए का जो जीसीडी होगा वो वन होगा, एन और बी का जो जीसीडी होगा वो वन होगा, यानी कि एन और ए के बीच में कोई भी कॉमन डिवाइजर नहीं है, ना ही एन और बी के बीच में कोई भी कॉमन डिवाइजर नहीं है। तो ना एन जो है वो ए को डिवाइड करता है, ना एन जो है वो बी को डिवाइड करता है, तो कभी भी एन जो है वो दोनों के मल्टीप्लीकेशन को भी डिवाइड नहीं करेगा, है ना। सो इसीलिए, क्योंकि इस रीजन की वजह से हमारा सी जो है वो जीरो नहीं होगा। ओके, तो ये चीज यहां से तो क्लियर हो गई कि हमारा जो सी है वो वन और एन के बीच में होगा, वन भी हो सकता है, और एन से छोटा क्यों होगा वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। अब दूसरी बात हमने ये दिखाना है कि जो सी और एन है, ये सी और एन है, इन दोनों के बीच का जीसीडी वन है, ठीक है। इसको फिर से हम बाय कॉन्ट्राडिक्शन दिखाएंगे कि मान लीजिए सी और एन का जीसीडी वन नहीं है, ठीक है। अगर ये जीसीडी वन नहीं है, इसका क्या मतलब है कि सी और एन के बीच में कॉमन डिवाइजर है वन के अलावा, है ना। तो जो डिवाइजर होगा, ऑब्वियसली आपको पता है by fundamental theorem of arithmetic कि हर कोई भी डिवाइजर है इसको आप जो है प्राइम फैक्टराइजेशन के रूप में लिख सकते हो, प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हो इसका, ठीक है। तो अगर सी और एन के बीच में कोई कॉमन डिवाइजर है डी, ठीक है, तो उस डी का प्राइम फैक्टराइजेशन होगा, यानी कि यहाँ पे कोई प्राइम हमारे पास मिलेगा।
तो वो जो प्राइम होगा वो सी को भी डिवाइड करेगा और एन को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। सो हम ये कंसिडर करते हैं कि अगर इनका जीसीडी वन नहीं है तो एक ऐसा प्राइम जरूर एग्जिस्ट करेगा जो इस सी को भी डिवाइड करेगा और एन को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। अब देखो हम क्या कर रहे हैं कि हम ए बी को डिवाइड कर रहे हैं बाय एन, ठीक है। तो हम यहाँ पे डिवीजन एल्गोरिथम लगा सकते हैं। So by division algorithm, by division algorithm हम क्या कर सकते हैं, इस ए बी को कैसे लिख सकते हैं, इस ए बी को लिखा जा सकता है A B is equal to N Q plus C, ठीक है, जहां पे क्यू कोई, अ, इंटीजर है और सी आपका क्या होता है, रिमाइंडर होता है, बिकॉज यू नो कि अगर हम ए को बी से डिवाइड करते हैं तो A can be written as B Q plus R where R is remainder and Q is quotient, ठीक है। तो मैंने ए बी और एन पर डिवीजन एल्गोरिदम लगा दिया, ठीक है। So A B is equal to N Q plus C for some Q and from above, क्योंकि आपको मालूम है कि अगर पी जो है वो सी को डिवाइड कर रहा है, पी जो है वो एन को डिवाइड कर रहा है, तो जो पी है अगर वो एन को डिवाइड कर रहा है तो पी जो है वो एन क्यू को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। पी सी को डिवाइड कर रहा है तो आपको मालूम है कि अगर पी ए को डिवाइड कर रहा है, पी बी को डिवाइड कर रहा है, तो दोनों के एडिशन को भी डिवाइड करेगा। So P divides N Q plus C, ठीक है। सो देयरफॉर हम कहाँ पे थे, P divides N Q plus C, और जो हमारा एन क्यू प्लस सी था वो क्या था, ए बी था। So this is nothing but A B, ठीक है। सो दिस इंप्लाइज कि जो हमारा पी है वो किसको डिवाइड कर रहा है, ए बी को डिवाइड कर रहा है। अब देखो जो पी है वो ए बी को डिवाइड कर रहा है, तो यहाँ से कॉन्ट्राडिक्शन कैसे आ गई। देखो आपको मालूम है कि P जो है प्राइम नंबर है, अब P जो है वो ए बी के प्रोडक्ट को डिवाइड कर रहा है, तो बाय यूक्लिड्स लेमा ये जो प्राइम नंबर होगा ये दोनों को सेपरेटली डिवाइड करेगा। अब कॉन्ट्राडिक्शन कैसे होगी, अब आपको मालूम है जो हमने P लिया था वो कैसा लिया था, जो C को भी डिवाइड कर रहा है और N को भी डिवाइड कर रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंटली वो N को भी डिवाइड कर रहा है, यानी क्या है कि हमें एक ऐसा नंबर मिल गया, यानी एक कॉमन डिवाइजर मिल गया A और N के बीच का, ठीक है। सो आप यहां से कह सकते हो, वन और टू से कह सकते हो कि A और N का जीसीडी वन तो बिल्कुल नहीं है, ठीक है, बिकॉज दोनों के बीच में एक कॉमन फैक्टर आ रहा है P, जो कि कॉन्ट्राडिक्शन है, बिकॉज A जो है हमारा यूएन से बिलोंग करता है और A और N का जीसीडी हमेशा वन होगा। सो दिस इज कॉन्ट्राडिक्शन। तो कॉन्ट्राडिक्शन क्यों आए, क्योंकि हम ये लेके चले थे कि C और N का जीसीडी वन नहीं है, देयरफॉर C और N का जीसीडी वन है, और ये भी देख लिया कि वन और N के बीच में लाई करता है, इसलिए C जो है हमारा यूएन में बिलोंग करेगा, ठीक है। तो ये इसकी क्लोजर वाली प्रॉपर्टी थी। अब बात करते हैं एसोसिएटिविटी वाले, ठीक है। हमने क्या दिखाना होता है कि A into B into C, ये ब्रैकेट Is equal to bracket change हो जाएंगे, यानी कि A into B into C, ठीक है। अब इसका जो है एक और Proof है, लेकिन वो काफी लंबा है, इसलिए मैंने यहाँ पे कॉन्ग्रुएंसी वाला जो Proof है उसकी मदद ली है कि देखो A into B into C। अब आपको मालूम है, जैसे कि हमने इससे पिछले वाले video lecture में भी किया था कि A इंटू, अ, मतलब multiplication modulo n B is congruent with A B mod n, ठीक है। अब क्योंकि हम यहाँ पे आंसर नहीं लिख रहे हैं, हम रिमाइंडर की बात कर रहे हैं, सो इसका और इसका रिमाइंडर हमेशा सेम होने वाला है, ठीक है। तो इसका और इसका रिमाइंडर सेम होगा, मतलब जो ये आंसर है और ये वो सेम होगा, इसलिए इसकी जगह मैंने बीसी लिख दिया, ठीक है। अब इसका क्या मतलब होता है, अब दो नंबर हो गए, अब हम इसको लिख सकते हैं कि ये किसके बराबर होता है by definition, least non negative remainder when A into B C, A into B C is divided by N, ठीक है। अब क्योंकि आपको पता है कि ये सिंपल वाला मल्टीप्लीकेशन है, ये एसोसिएट करता है, तो इसको आप लिख सकते हैं least non negative remainder when bracket change कर दीजिए, A B into C is divided by N. अब इसको डेफिनेशन लगा दीजिए, इज डिवाइडेड बाय एन, क्या मतलब होता है इसका, A B multiplication modulo n C which is equal to, फिर से वही बात कि जो हमारा ए बी है, this A B is congruent with A into B modulo n, ठीक है, because if A is congruent with B then B is also congruent with A. तो फिर से आप जो है इसकी जगह ऐसा लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से ये एसोसिएट भी करता है। चौथी property existence of identity, obviously इसके अंदर वन आएगा, वाई, बिकॉज वन और एन का जीसीडी हमेशा क्या होता है, वन होता है, ठीक है। तो वन बिलोंग्स टू U N और वन इंटू ए, और ए जो है वो एन से छोटा होगा, तो जब आप वन इंटू ए करोगे उसको एन से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर हमेशा ए रहने वाला है, और चाहे उल्टी डायरेक्शन में करो तो भी रिमाइंडर ए ही रहने वाला है। तो A, uh, sorry, one act as a identity for this group. Next is existence of inverse, ठीक है। मैं एक ए लेती हूँ फ्रॉम U N और मुझे इसका, अ, इनवर्स निकाल के दिखाना है। हालांकि ये मेथड हम नहीं लगाएंगे Example में, बट क्योंकि इसका Proof करना है इसीलिए। सो ए और एन का जीसीडी इज वन। अब आपको मालूम होना चाहिए कि नंबर थियरी के अंदर हमने पढ़ा है कि अगर ए और बी का जीसीडी डी है तो उस जीसीडी को जो है ए और बी के लीनियर कॉम्बिनेशन के रूप में लिखा जा सकता है, ठीक है। So therefore if GCD of A and N is 1, this implies there exist integers such that कि ax plus ny is equal to 1. अब हम क्या करेंगे, इसमें से जो ये x है इस पे लगाएंगे डिवीजन एल्गोरिदम।
ठीक है, और डिवाइजर कौन सा लूंगी मैं, एन लूंगी। तो अगर मेरा नंबर x है और डिवाइजर n है तो डिवीजन एल्गोरिथम के हिसाब से क्या होगा कि एक q और r ऐसा जरूर एग्जिस्ट करेगा सच दैट कि आप x को लिख सकते हो x is equal to n q plus r, obviously where r is remainder it is greater than zero and less than n। अच्छा, अब मैं इस चीज को जो है मल्टीप्लाई करती हूँ a के साथ, तो आपके पास क्या मिलेगा, a x is equal to a n q plus a r। अब आपके पास मिल गया है ए एक्स, आप इस ए एक्स को सब्सटीट्यूट कर सकते हो इसमें। ए एक्स की जगह मैं लिखती हूँ a n q plus a r, ये आपका कौन था, ये था आपका a x plus n y वही है इज इक्वल टू वन। अब हम इस पार्ट को कंसिडर करेंगे, ठीक है। So a n q plus a r plus n y is equal to one, यहां से मैं निकालती हूँ ए आर, तो ए आर किसके बराबर आ जाएगा, ये वन वैसा है और देखो इनके बीच में एन कॉमन है, ठीक है, सो ये इंपॉर्टेंट है। So which is equal to one minus a q plus y into n, ठीक है। ऑब्वियसली ये जो अंदर का होगा ये कोई इंटीजर ही होगा, तो उसके लिए हमें चिंता करने की जरूरत नहीं है। सो ए आर किसके बराबर आ गया, a r is equal to a r क्या बन गया कि कोई इंटीजर, इसको हम नाम देते हैं, मान लीजिए बी डैश है, so it is b dash into n plus one, तो ये एक्ट करेगा एज अ कोशेंट, और वन क्या है, रिमाइंडर है। तो ध्यान से देखो हमने क्या किया, ए और आर को मल्टीप्लाई किया, एन से डिवाइड किया और रिमाइंडर क्या आया, वन आया। तो इसी चीज को हम कैसे लिख सकते हैं multiplication modulo के रिस्पेक्ट में, बाय डेफिनेशन कि हमने ए और आर को मल्टीप्लाई किया, एन से डिवाइड किया तो रिमाइंडर बना हमारा वन, दिस इज रिमाइंडर, ठीक है। सो ए के साथ हमने वही नंबर ढूंढना था कि ए के साथ मैं ऐसा क्या मल्टीप्लाई करूं कि मेरा आंसर वन निकले, तो वो हमारा कौन निकला, आर। ये आर था क्या एक्चुअली, ये आर वो रिमाइंडर था जब हम इस एक्स को एन से डिवाइड कर रहे थे, और यही इसका क्या है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है, ठीक है। So here R is multiplicative inverse of A. लेकिन मुझे एक और चीज दिखानी है कि इसका जीसीडी एन के साथ वन होगा, तब हमारा ये फिट बैठेगा इस डेफिनेशन के अंदर। सो टू टू शो आर और एन का जीसीडी इज वन, ठीक है, तो मान लेते हैं कि आर और एन का जीसीडी वन नहीं है। सो लेट आर और एन का जीसीडी वन नहीं है, मतलब इनके बीच में कुछ कॉमन डिवाइजर है, यानी कि एक प्राइम नंबर ऐसा एग्जिस्ट करेगा जो आर को भी डिवाइड करता हो और एन को भी डिवाइड करता हो, ठीक है। अगर पी जो है वो आर को भी डिवाइड कर रहा है और एन को भी डिवाइड कर रहा है, तो दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन को भी डिवाइड करेगा, यानी कि एन क्यू प्लस आर को भी डिवाइड करेगा, ठीक है। But n q plus r था क्या हमारा, एक्स था, सो पी डिवाइड्स एक्स। अब देखो पी जो है वो एक्स को डिवाइड करता है, अब पी जो है वो आपका एन को भी डिवाइड करता है, पी जो है एन को भी डिवाइड करता है, तो इन दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन को भी डिवाइड करेगा, यानी कि p divides a x plus n y. लेकिन हमें मालूम है कि जो a x plus n y है वो कितना है, वन है, तो पी डिवाइड्स वन, लेकिन पी क्या है, प्राइम नंबर है, टू से शुरू होगा, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। सो दिस इज कॉन्ट्राडिक्शन। इसका मतलब ये है कि हमने जो आर लिया था इसका जीसीडी वन है, तो इसमें हर एलिमेंट का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज हो जाती है कि जो हमारा यू एन है वो group बनाता है, और केवल group ही नहीं abelian group भी बनाता है। आप आराम से दिखा सकते हो कि ये अबीलियन भी है, यानी कि ये कम्यूटेट भी करता है, कम्यूटेटिविटी है ना, जैसे हमने लास्ट वाले में किया था कि ए एक्स एन एक्स नहीं मल्टीप्लिकेशन बी, इसका क्या मतलब होता है, least, least non negative remainder when, when A B is divided by N, ठीक है। लेकिन आपको मालूम है कि ये जो ए बी है इसको हम बी ए भी लिख सकते हैं। सो सेम चीज यहाँ पे लिख दूंगी मैं, when B A is, is divided by N, ठीक है। और बाय डेफिनेशन इसको कैसे लिख सकते हैं, बी एन ए, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये कम्यूटेट कर रहा है बिकॉज कम्यूटेटिविटी ऑफ मल्टीप्लिकेशन। अब इसके ऊपर कुछ Example देखते हैं। चलिए दो छोटे छोटे Example हैं। एक है आपका यू टेन, तो यू टेन के अंदर कैसे एलिमेंट आएंगे, जो दस से छोटे होंगे और दस के साथ को प्राइम होंगे। So it is one three seven nine, two नहीं आएगा बिकॉज टू और टेन का जीसीडी कितना होता है, टू होता है, ठीक है। उसी तरह से फोर भी नहीं आएगा, फोर और टेन का जीसीडी भी दो ही होता है। तो हमने वो वाले एलिमेंट ले लिए जिनका जीसीडी दस के साथ वन है और दस से छोटे हैं। So it is one three seven nine, ठीक है। हम इसका केले टेबल बनाएंगे और फिर वहां से दिखाएंगे कि group की सारी प्रॉपर्टीज होल्ड करता है, है ना। सो करते हैं, one into one is one, three seven nine, सारे दस से छोटे हैं तो रिमाइंडर निकालने की जरूरत ही नहीं है, उन्हीं को लिख दो, ठीक है। ये हुआ तीन कम तीन, तीन तीन नौ। अब यहाँ पे देखो तीन सत्ता ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन को जब आप दस से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर इज वन, ठीक है। और तीन नमा सत्ताईस, सत्ताईस को जब आप दस से डिवाइड करोगे तो ऑब्वियसली आंसर सेवन आएगा। मुझे मालूम है कि इसका आंसर आगे क्या आने वाला है। देखो ये वन थ्री सेवन नाइन है तो इधर भी वन थ्री सेवन नाइन है। हालांकि मैं चीटिंग कर रही हूँ लेकिन आपने पूरा सॉल्व करना है इसको, ठीक है। इधर नाइन वन सेवन है तो इधर भी नाइन वन सेवन आएगा। अब यहाँ पे मुझे करना पड़ेगा, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, ठीक है, तो फोर्टी नाइन और रिमाइंडर कितना बचेगा, नौ बचेगा। अच्छा, और सेवन नाइन ज़ा इट इज़ सिक्सटी थ्री और रिमाइंडर बचेगा थ्री, तो इधर नाइन थ्री, तो इधर भी नाइन थ्री, इधर कौन सा बच रहा है, वन बच रहा है, ठीक है। ये इसका अकेले टेबल आ जाएगा। उसी तरह से आप यहाँ पे भी कर सकते हो, ये आ जाएगा आपका एक दो तीन चार पाँच छः। हाँ, यहाँ पे देखो जो दस है वो एक कंपोजिट नंबर है और जहाँ पे सेवन है वो आपका प्राइम नंबर है। तो जब आप प्राइम नंबर आएगा तो सेवन से सारे जितने भी छोटे होंगे वो सारे उसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है, लेकिन कंपोजिट के अंदर आपको देखना पड़ेगा। ओके, ऑब्वियसली इसमें भी क्या आएगा, one two three four five six, उसके बाद दो दुनिया चार, दो तिया छः, दो चौको आठ, एट हो गया, और सात से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर वन, टू फाइव ज़ा टेन, रिमाइंडर थ्री, दो छक्का बारह और रिमाइंडर कितना हुआ पाँच, ठीक है। इस साइड में मैं ये लिखूंगी तो इधर हो गया चार छः एक तीन पाँच, इधर छः एक तीन पाँच। ओके, अब तीन की बारी, तीन तिया नौ, रिमाइंडर दो, तीन चौको बारह माइनस सेवन, रिमाइंडर फाइव, तीन पंजा पंद्रह, चौदह, रिमाइंडर वन, तीन छक्का अट्ठारह, अट्ठारह और रिमाइंडर चार बचा, ठीक है। अब इसी चीज़ को लिखूंगी मैं five one four, five one four, ठीक है। नेक्स्ट चार की बारी, चार चौको सोलह, सोलह में से चौदह गए, रिमाइंडर टू, ठीक है। और चार पंजा बीस और बीस में से चौदह गए, छः बचा। अब यहाँ पे बचा कौन, एक दो तीन बच गया, ठीक है। उसी तरह से ये दो छः तीन, दो छः तीन। नेक्स्ट इज फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और सात ही इक्कीस बचे चार, ठीक है। अब यहाँ पे इस रो में कौन सा नंबर बच गया, दो बच गया, इधर चार दो, इधर भी दो, और इधर कौन बच गया, इट इज़ वन, ठीक है। हालांकि मैं कंसिडर करके चल रही हूँ कि ये group बना रहा है इसलिए मैंने टेबल कंप्लीट कर दी, लेकिन आप एक एक सॉल्व करके निकाल देना, ठीक है। अब मान लीजिए, कंसिडर कीजिए कि मैंने हर एक मेंबर को सॉल्व करके निकाला है टेबल, तो फिर मैं क्या कहूँगी कि इसमें से देखो कोई भी जो नंबर है वो एलियन नहीं है, मतलब it is not out of this set, तो ये क्लोजर है, यानी कि ये क्लोज्ड है। यहाँ पे भी आपको जो है एक दो तीन चार पाँच छः में ही सारे नंबर दिख रहे हैं, उसके अलावा कोई नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो दोनों टेबल जो है क्लोजर प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं। एसोसिएटिविटी हमने ऑलरेडी दिखा दी है, आप चाहो तो यहाँ पे अलग से मल्टीप्लिकेशन दस के लिए या फिर मल्टीप्लिकेशन, अ, सात के लिए अलग से आप वही चीज़ जो मैंने एन के लिए दिखाई है जनरली वो आप दिखा सकते हो अगर आप एग्जाम में लिखने वाले हो तो, ठीक है। उसके बाद एग्जिस्टेंस ऑफ आइडेंटिटी, क्या इसकी आइडेंटिटी है? इधर भी वन है और इधर भी वन है, सो आइडेंटिटी भी है। क्या इनवर्स एग्जिस्ट कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है। देखो हर रो में वन वन है, तो उनके ऊपर जो होगा वो उनकी आ, क्या कहते हैं, multiplicative इनवर्स होगा। जैसे कि वन के लिए वन ही होगा और थ्री के लिए सात होगा, because three three into ten seven, तीन सता इक्कीस, रिमाइंडर क्या बचेगा, वन बचेगा। तो तीन का multiplicative इनवर्स सात है और सात का तीन है, ठीक है। उसी तरह से नौ का कौन है, नौ ही है। तो आप ये कह सकते हो कि वन और नौ क्या है, सेल्फ multiplicative इनवर्स है। उसी तरह से आप जहां जहां पे ये वन है उनके ऊपर देखो तो इनवर्सेस एग्जिस्ट कर रहे हैं, हर रो में वन है, यानी कि हर किसी का multiplicative इनवर्स है। और नेक्स्ट इज कम्यूटेटिविटी। कम्यूटेटिविटी कैसे देखते हैं कि क्या ये सिमेट्रिक है? बिल्कुल सिमेट्रिक है। देखो ऑब्वियसली मैंने अभी तो सिमेट्री का यूज़ किया, सिमेट्री के हिसाब से तो मैंने ये टेबल बनाया, ठीक है, तो ऑब्वियसली सिमेट्री भी है, तो कम्यूटेटिव भी करेगा। ओके, अब बात करते हैं ऑर्डर ऑफ यू। तो इसके अंदर कितने एलिमेंट है? चार हैं, तो ऑर्डर ऑफ यू टेन कितना हो गया? फोर हो गया। और अभी मैंने इससे पहले बताया था कि किसके बराबर होता है, फाइव ऑफ टेन के बराबर होता है। ये किसके बराबर होता है? फाइव ऑफ सेवन के बराबर होता है, ठीक है। Five is Euler's function. अब मेरा आपसे क्वेश्चन है कि अगर यू सेवन ट्वेंटी है तो इसका ऑर्डर कितना होगा, ठीक है। ऑब्वियसली आपने Euler's Function लगाना है and let me know in the comment section.